तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग बहुत ही बहुत ही famous world famous novel Harry Potter को डिस्कस करेंगे, जिसको ब्रिटिश ऑथर j.k. Rowling ने लिखा हुआ है। और ये इतनी ज़्यादा फेमस, इतनी ज़्यादा पॉपुलर नॉवेल है कि दोस्तों इसके ऊपर मूवी भी बनाई जा चुकी है। और I hope कि आप लोगों ने जो भी नॉवेल्स की सीरीज़ है, जो भी एक तरीके से मूवी की सीरीज़ है, उसमें से बहुत सारे लोगों ने तो इसके ऊपर जो मूवी बनी हुई है उसको भी देखा होगा। और साथ ही साथ में ये भी बता दूँ कि अगर नहीं देखा है तो एटलीस्ट आप लोगों ने harry potter का नाम तो पहले से ज़रूर ही सुना होगा, ठीक है। सो अभी के आज के इस वीडियो में हम लोग दोस्तों एक इसकी पूरे जो भी बैकग्राउंड है इसको भी समझेंगे और इसके साथ ही साथ में जो बहुत ही सिंपल तरीके से हम अपने एग्जामिनेशंस में प्रेजेंट कर सकते हैं जिस वे में, उसको भी समझेंगे। क्योंकि मूवी तो सबको ही देख लेता है, स्टोरी तो सबको ही लिख, अगर आप चाहो तो बना करके लिख भी सकते हो, बट एक्चुअल में होता क्या है कि हमको सारे करेक्टर्स को ध्यान करना पड़ता है, सारे करेक्टर्स को याद करके उसके ऊपर एक तरीके से सही वे में लिखना पड़ता है, क्योंकि जो एग्जामिनर है वो यही चीज़ को चेक करना चाहता है, इसी चीज़ को चेक करना चाहता है कि आप कितने अच्छे वे में प्रेजेंट कर रहे हो, कितने शॉर्ट तरीके से जो इतनी बड़ा, जो इतना बड़ा नॉवेल है उसको किस तरीके से आप प्रेजेंट कर रहे हो, है ना। तो स्टोरी बताने का ये मतलब नहीं कि आप कहीं से भी कुछ भी उठा करके बस सीधे से लिखते चले जाते हो, उसको आपको एक तरीके से शॉर्ट वे में आपको प्रेजेंट करना है और एग्जामिनर को शो करना है कि हाँ हमको मतलब कि जो एग्जैक्ट स्टोरी है उसको मैंने पूरी नॉवल को पढ़ा हुआ है। भले ही आपने उस चीज़ को पूरा पूरा ना पढ़ा हो या पूरी मूवी ना देखी हो, लेकिन आपको ऐसा शो करना है कि आपने पूरी सारी चीज़ों को सही से डिस्कस किया है, हर एक करेक्टर को का उसमें मेंशन होना चाहिए। सो अभी देखिए दोस्तों क्या है कि ये तो एक तरीके से पूरी बहुत ही बड़ी नॉवेल्स की सीरीज़ है, सेवन नॉवेल्स की सीरीज़ है, है ना। तो अभी मेरे पास में क्या है कि इसको जब मैंने एक बार गूगल पे सर्च किया था तो यहाँ पर ये देखिए कि ये एक तरीके से सेवन इसकी सीरीज़ निकल के आई थी, तो मतलब कि सेवन सीरीज़ की नॉवेल्स थी। तो जो j.k. Rowling थी उन्होंने सेवन सीरीज, सेवन बुक्स लिखी हुई थी, सेवन नॉवेल्स की एक तरीके से सीरीज़ बनाई हुई थी। अब उस सेवन नॉवेल्स के अंदर भी बहुत सारे अलग-अलग चैप्टर्स डिवाइड हुए हैं। तो जो हमारा सबसे पहला जो हमारे सिलेबस में है दोस्तों, मतलब जो हमारे सिलेबस में वो सबसे पहली बुक ही है। तो जो वो पहली बुक है उसका नाम है यहाँ पर Harry Potter and the Sorcerer's Stone और Philosopher Stone, ठीक है। अब देखिए एक चीज़ को मैं यहाँ पर क्लियर करना चाहूँगा कि बहुत जगह आपको यहाँ पर सॉर्सरर स्टोन देखने को मिलेगा और बहुत जगह आपको Philosopher Stone देखने को मिलेगा, ठीक है। तो मेरे ये भी दिमाग में क्वेश्चन चल रहा था कि एक्चुअल में ये मतलब कि क्या डिफरेंस है इसमें, क्यों मुझे अलग-अलग सारी चीज़ों को कभी सॉर्सरर देखने को देखने को मिलता है, कभी फिलोसोफर देखने को मिलता है अलग-अलग जगह। तो इस चीज़ के ऊपर भी मैंने थोड़ा सा एक बार ध्यान दिया, तो मेरे पास में फिर हमने इसको भी सर्च किया, तब जा कर के मेरे पास में एक चीज़ क्लियर हुआ कि इसी वजह से थोड़ा सा टाइम लग गया वीडियो को बनाने में। और इस कि थोड़ा सा मैं उसके बारे में और भी ज़्यादा नॉलेज लेना चाहता था ना। मूवी तो सबको ही देख लेता है और सबको ही अच्छे से समझ लेता है, बट क्या है कि थोड़ा सा उसके ऊपर नॉलेज भी रखना ज़रूरी। तो मुझे समझ में आया कि जो Philosopher Stone है और जो सॉर्सरर स्टोन है, इसमें थोड़ा कोई भी डिफरेंस नहीं, बस एक तरीके से टाइटल का ही डिफरेंस है। टाइटल का मतलब आप समझ जो ओरिजिनल इसका टाइटल है वो है Harry Potter and the Philosopher Stone. और उसके बाद में Philosopher Stone का सीधा सा मतलब होता है कि कोई भी ऐसी चीज़ या फिर कोई भी ऐसा metal, like a metal which turns into a gold, मतलब कि किसी भी चीज़ को अगर सपोज़ कि मेरे पास में कोई प्लास्टिक का चीज़ है और मेरे पास में एक तरीके एक तरफ एक दूसरे हाथ में Philosopher Stone है, लेकिन जब हम उसको अपनी प्लास्टिक की चीज़ को उसके साथ में टच करेंगे Philosopher Stone के साथ में, तो वो क्या हो जाएगा, एक तरीके से पूरा गोल्ड में चेंज हो जाएगा। तो यही चीज़ होती है Philosopher Stone. And apart from that is it also have a power to nectar, to gives a nectar of a life. Nectar का मतलब आप समझ लो कि इस तरीके से कि जो, जो लाइफ होती है उसको इंक्रीज कर दे, बढ़ा दे, एक तरीके से अमर कर दे किसी को। तो नाम से ही पता चल रहा है कि दोस्तों harry potter है जो एक तरीके की मैजिक, मैजिकल नॉवेल है, एक तरीके से मैजिकल नॉवेल है और उस, उन सभी व्यूअर्स के लिए बहुत इंटरेस्टिंग होगी जो कि मैजिक में इंटरेस्ट रखते हैं, है ना। सो, और सॉर्सरर का फिर सीधा से यहाँ पर जो मेरा मतलब हुआ था कि सॉर्सरर्स का क्यों यूज़ होता है, तो यहाँ पर फिर बाद में पता चला कि जो इसका ओरिजिनल टाइटल था वो तो ये था कि उसमें फिलोसफर का यूज़ होगा, लेकिन बाद में इसका सॉर्सरर इस वजह से दोस्तों टर्म लोगों ने रख दिया क्योंकि जब अमेरिकन्स के जो यहाँ पर यूएस में जब पब्लिश हुआ था ये नॉवेल या इसके ऊपर जो मूवी बनी थी, तब उन लोगों ने ऐसा सोचा था कि जो Philosopher Stone है वो जो भी व्यूअर्स हैं, जो भी रीडर्स हैं, उनके लिए इतना ज़्यादा अट्रैक्टिंग वर्ड नहीं रहेगा, बहुत ही ज़्यादा इंटाइसिंग वर्ड नहीं रहेगा। इस वजह से उन लोगों ने सॉर्सरर वर्ड का यूज़ किया। सॉर्सरर का मतलब होता है सीधा सा मतलब कि टाइटल में, टाइटल से ही पता चल जाए कि ये एक जादू से रिलेटेड बुक है, तो इसके ऊपर उसकी तरफ लोग ज़्यादातर अट्रैक्ट होंगे। बस और कुछ भी कोई भी ज़्यादा मेजर डिफरेंस नहीं, बस यही एक मेजर डिफरेंस है कि American publish things, publisher thinks that the word sorcerer sounds more enticing, कि जो सॉर्सरर वर्ड्स है, वर्ड है वो बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव लगेगा पीपल्स की तरफ इंस्टेड ऑफ फिलोसफर, ठीक है, magical than the word philosopher, मतलब कि जिससे कि फिलोसफर जो वर्ड है उसकी अपेक्षा जो सॉर्सरर वर्ड है वो ज़्यादा सुटेबल रहेगा। इस वजह से जो अमेरिकन पब्लिशर थे उन लोगों ने इसी, इसी को सोच करके सॉर्सरर वर्ड, सॉर्सरर वर्ड का यूज़ किया है, ठीक है, फिलोसफर की जगह। तो I think ये भी आपको क्लियर हो गया होगा। हम लोग चलते हैं पूरी जो समरी है उसकी, उसको देखेंगे और बहुत ही शॉर्ट वे में हम लोग इसको डिस्कस करेंगे, क्योंकि बहुत सारी अगर चीज़ें हैं, जितने ज़्यादा, जितने सारे इंसिडेंट्स हैं पूरे इस नॉवेल के अंदर, उन सभी को डिस्कस करने बैठेंगे तो बहुत ही बहुत ही टाइम लग जाएगा, ठीक है। बट हमको क्या करना है, चीज़ों को समराइज करके यहाँ पर सीधे से बताना है। तो जितने ज़्यादा सिंपल वे में बहुत ही सरल शब्दों में हो सकेगा और जितने ज़्यादा शॉर्ट वे में हो सकेगा उतने ज़्यादा अच्छे से इसको बताने की कोशिश करेंगे। और जब कभी टाइम मिलेगा तब इसके ऊपर पूरी एक नॉवल का जो भी है उसको भी डिस्कस कर लेंगे, ठीक है, कि एक एक इंसिडेंट को भी डिस्कस करेंगे कभी और जब आगे कभी टाइम मिलेगा। तो अभी तो फिलहाल ये है कि इसके ऊपर थोड़ी सी जो समरी है उसी को डिस्कस करने में ही बहुत सारा टाइम लग जाएगा और वीडियो थोड़ा सा लॉन्ग बन जाएगा, ठीक है। तो आपको पेशेंस रख के सारी चीज़ों को फ़िलहाल समझना होगा, देखना होगा और जिस तरीके से अगर आप देखोगे तभी एग्जाम में लिख पाओगे, ठीक है। तो वो क्या है कि देखिए यहाँ पर देखिए वीडियो को पॉज करते जाइएगा, जो भी इंपॉर्टेंट करेक्टर्स दिख रहे हैं उनको नोट बनाते हुए चलिए, या फिर जिस भी तरीके से जो भी स्टोरी मैंने लिखी हुई है उसको आप सही से अपने तरीके से, अपने जो बहुत सिंपल वे में लिखा हुआ है अपने वे में आप इसको तैयार कर सकते हो एग्जाम के लिए। तो यहाँ पर देखिए जो harry potter है, एक तरीके से मैंने तो ये तो बताया कि series of seven fantasy novels है। तो Harry Potter is the series of seven fantasy novels written by किसके द्वारा लिखी गई, British author J K Rowling. J K Rowling जो है वो एक तरीके से ब्रिटिश ऑथर है, इसको भी ध्यान रखना है। फिर आगे देखिए लिखा हुआ है कि इन द फर्स्ट बुक, जो हमारी हमारे सिलेबस में बुक है Harry Potter and the Philosopher Stone, जो हैरी है, हैरी एक तरीके से दोस्तों सात साल का, सॉरी दस साल का एक लड़का लड़का है। यहाँ पर देखिए मैं उसका एक बार फोटो दिखा तो ये दोस्तों हैरी है, ये एक तरीके से दस साल का एक छोटा सा लड़का है जो कि गोल चश्मा लगाता है और इसके तो लंबे बाल हैं, एक तो ऐसे ही है, और इसके साथ ही साथ में ये अपने अंकल आंटी के घर में रहता हुआ है। जो हैरी है वो पूरी नॉवेल का एक तरीके से इसको हीरो ही मान लो, प्रोटैगनिस्ट है, ठीक है। सो जो हैरी है वो अपने कहाँ पर रहता है, एक तरीके से कबर्ड में रहता है, एक अलमारी के अंदर रहता है, एक छोटे से अलमारी के अंदर रहता है, जो कि अंडर द स्टेयर्स, जो भी जीने होते हैं, जो भी सीढ़ियाँ होती हैं ना, उसके नीचे जो प्लेस बचा होता है, उसके नीचे जो प्लेस बचा होता है लाइक अ कैबिन, तो उसी के अंदर अपना पूरा सामान रख करके अपने अंकल आंटी के घर में रहता है। और उसके साथ ही साथ में उसके in the house of Dursleys. तो ये डर्सलीज क्या है दोस्तों, एक तरीके से उसके अंकल आंटी का कास्ट है, मतलब डर्सलीज का हाउस है। ऐसे बोलते हैं ना कि गुप्ताज हाउस, कोई गुप्ता है, ठीक है, कोई शर्मा है तो शर्माज, तो इस तरीके से एक तरीके से वहाँ पर ऐसा कुछ कल्चर होगा जो का, कास्ट जिसको डिफाइन करते हैं। सो डर्सलीज हाउस के अंदर रहता है अपने अंकल के साथ में, आंटी के साथ में और कजिन के साथ में। अब ये देखिए जो तीनों फैमिली को दिखा देते हैं। सो ये आप फैमिली देख रहे हो, ये इनके अंकल आंटी और ये एक इसका कजिन है जो कि काफ़ी मोटा है, और इसके साथ ही साथ में ये इसके पास में दो रूम्स भी हैं, लेकिन ये फिर भी हैरी के साथ में शेयर नहीं करता है। जो इसकी आंटी हैं वो भी इसको सही से पसंद नहीं करती, ना ही इसको अंकल पसंद करते। तो इसके साथ एक तरीके से बहुत ही ज़्यादा ये लोग भेदभाव करते हैं अपने लड़के के साथ में और हैरी के साथ में। तो देख सकते हो आप कि किस तरीके से ये कितना मोटा है और हैरी जो है वो कितना ज़्यादा दुबला है। और हैरी को हमेशा इसके लंबे से कपड़े पहनने पड़ते हैं, बहुत जो इसके अनफिट होते हैं कपड़े, हैरी को वही कपड़े पहनने पड़ते हैं और हैरी के लिए कभी भी नए कपड़े नहीं आए आज तक। तो ये तो बात है उसके अंकल आंटी और कज़िन की। और उसके बाद में फिर यहाँ पर देखिए कि हैरी जो है वो एक तरीके से अनाथ लड़का है, वो अपने अंकल आंटी घर में इस वजह से रहता है क्योंकि वो एक ऑर्फन बॉय है। ऑर्फन का मतलब आप समझ रहे हो ना, ऑर्फन का मतलब होता है एक जिसके माता पिता ना हो, एक अनाथ लड़का, ठीक है। Whose parents Lily and James Potter, जिसके पेरेंट्स कौन कौन थे, लिली थे और जेम्स पॉटर थे, वर विजर्ड, मतलब कौन थे, जादूगर थे। विजर्ड का मतलब होता है जादूगर होना, ठीक है। फिर आगे आपको बताना है कि Lily and her husband James Potter, जो हैरी के माता पिता थे लिली एंड जेम्स पॉटर जो थे, उनका मर्डर कर दिया गया था, has been murdered by the dark wizard. किसके द्वारा उसका मर्डर किया जाता है, डार्क विजर्ड। डार्क विजर्ड का मतलब होता है जिसके पास में काला जादू, जो कि बुरी शक्तियों को रखे, voldemort. यहाँ पर एक नए करेक्टर की एंट्री होती है जो कि एक इविल करेक्टर है और निगेटिव करेक्टर का रोल कर रहा है, voldemort. यहाँ पर इसका भी आपको फोटो दिखा देता हूँ। ये दोस्तों voldemort का फोटो है और इसके साथ ही साथ में ये जो एक बहुत ही इविल करेक्टर है जिसने कि हैरी के माता पिता को मार दिया था और ये काला जादू भी इसको बहुत अच्छे से आता है। तो ये एक तरीके से जादुई दुनिया, जादू तो इसको बहुत अच्छे से आता है, बट ये अपनी सारी एनर्जी को बुरी कामों में लगाता है, ठीक है। फिर आगे देखिए क्या है कि लेकिन वो उसने हैरी के माता पिता को तो मार दिया था, लेकिन वो हैरी को भी मारना चाहता था क्योंकि वो नहीं चाहता था कि उसके बराबर किसी वो मतलब कि जितना जादू उसको आता है उतना ही मैजिक किसी और को भी आए इस दुनिया में। तो जो हैरी की माँ थी वो बहुत ही बड़ी एक वो भी बड़ी जादूगर थी, लेकिन वो अपनी एनर्जी को पॉजिटिव वे में उसको यूज़ कर रही थी, ठीक है। तो जो voldemort था वो नहीं चाहता था कि कोई भी मैजिशियन उसके बराबर हो, इसी वजह से उसने हैरी के माता पिता को मार दिया और वो हैरी को भी मारना चाहता था। बट लेकिन उसकी पावर जब वो हैरी को उसने टच किया, जैसे ही मारने चला, हिज पावर समहाउ ब्रोक, मतलब उसकी जो पावर थी वो कहीं चली गई और वो हैरी को नहीं छू सका, नहीं मार सका, ठीक है, because of her mother's love, क्योंकि उसकी जो माँ थी उससे बहुत ही प्यार करती थी और वो अपनी हैरी की तरफ एक तरीके से प्रोटेक्शन छोड़ गई थी कि उसकी हैरी की स्किन को कोई भी बुरी शक्ति नहीं छू सकती। तो इस तरीके से जो because यहाँ पर लिखा है because Harry does not have any living relatives, अब हैरी के पास में कोई भी ऐसा लिविंग रिलेटिव नहीं था कि जिसके पास में हैरी रह सकता और कोई देखभाल करने वाला तो था नहीं। तो जो एल्बस डम्बलडोर थे, या एल्बस डम्बलडोर एक तरीके से नया करेक्टर है, इनके बारे में आप लोगों को बता देता हूँ थोड़ा। ये देख रहे हो आप फोटो दोस्तों, तो ये एल्बस डम्बलडोर का फोटो है जो कि Hogwarts, H O G W A R D, Hogwarts school है जहाँ पर हैरी पढ़ने के लिए जाएगा। पहले ही से सारी चीज़ें डिफाइन है कि जहाँ पर हैरी को पढ़ने के लिए भेजा जाएगा और इसी स्कूल से ही, हॉगवर्ड स्कूल से ही हैरी की माँ लिली भी पढ़ करके आई हैं और इसी स्कूल से ही voldemort जो कि इविल करेक्टर है वो भी पढ़ा हुआ है, ठीक है। तो तीनों सभी लोग हॉगवर्ट स्कूल से ही पढ़े हुए हैं और हॉगवर्ट में कोई भी नॉर्मल स्टडी नहीं होती, उसमें जादुई, जादू की दुनिया है एक तरीके से, उसमें जादू सिखाया जाता है, स्टडी ऑफ मैजिक, ठीक है। तो उसमें क्या सिखाया जाता है, जादू सिखाया जाता है हॉगवर्ट के अंदर। तो ये voldemort है, ये पूरे इस कॉलेज का, इस स्कूल का क्या है, हेड मास्टर है। तो अब इसकी जिम्मेदारी बन जाती है कि उसके एक स्टूडेंट ने, voldemort ने एक दूसरे स्टूडेंट को मतलब कि लिली को मार दिया, तो उसका जो बच्चा है उसकी जिम्मेदारी इसके ऊपर सर पे आ जाती है। और इसके साथ ही साथ में ये भी जिम्मेदारी रहती है कि जो एक मैजिक है वो एक अच्छे काम के लिए यूज़ हो, तो ये, ये भी चाहता है। इस वजह से ये हैरी की रिस्पॉन्सिबिलिटी उठाता है और हैरी को एक ऐसे जगह पर छोड़ करके आता है जो कि नॉर्मल लोगों की जगह हो, जहाँ पर कोई भी लोग जादू के बारे में ना जानते हो। तो तब इसी वजह से वो ये डिसाइड करता है, voldemort ये डिसाइड करता है कि हैरी को उसके अंकल आंटी के घर में ही डर्सलीज के हाउस में छोड़ करके आ जाया जाए, ठीक है। सो यहाँ पर यही चीज़ सी को डिसाइड करता है कि उसको लीव्स इन डर्सलीज हाउस की जो हैरी है उसको हम लोग डर्सलीज के हाउस में हम लोग क्या कर देते हैं, उसको छोड़ करके आ जाते हैं until he is old enough to attend Hogwarts. और जब ये बड़ा हो जाएगा तब इसको हॉगवर्ट्स में इसको एंट्री कर लिया, एंटर्ड कर लिया जाएगा, इसको अंदर बुला करके मतलब ये इसको इसी स्कूल से ही पढ़ाया जाएगा, इसको एक तरीके से पूरी जो भी मैजिक है उसके बारे में पूरा सब कुछ बताया जाएगा और इसको एक बड़ा जादूगर बनाया जाएगा, जिससे कि ये voldemort से अपने माता-पिता के जो भी पेरेंट्स हैं, जो, जो कि उसके मर्डरर हैं, जो कि जो उसके माता-पिता हैं, अ, हैरी के माता पिता लिली एंड जेम्स पॉटर हैं, जो कि उस, जो उस, उनके माता पिता का मर्डरर है voldemort, उससे उस अपने माता पिता का बदला ले सके, ठीक है। तो इसी वजह से ये सारी कहानी इस तरीके से ऐसा कुछ रखा गया है। फिर अभी देखिए जो हैरी है उसका थोड़ा सा बैकग्राउंड यहाँ पर मैंने बताया हुआ है कि जो हैरी है वो उसका रिलेशन जो है अपनी म-, अ, उसकी आंट के साथ में, उसके अंकल के साथ में और अपने कज़िन के साथ में बिल्कुल भी सही नहीं है। और उसकी जो अंकल आंटी और कज़िन है तीनों ही लोग उसको बहुत ही परेशान किया करते हैं। इवन जो और मतलब कि जो उसका कज़िन है सबसे ज़्यादा तो जो उसका कज़िन है डडली, जो उसका कज़िन है डडली, जिसका मैंने एक मोटा सा फोटो दिखाया था, डडली उसका ही नाम होता है। तो डडली जो होता है वो अपने फ्रेंड्स के साथ में, हैरी के साथ में बदमाशी किया करता है और अपने गैंग्स ऑफ फ्रेंड्स के साथ में हैरी का हमेशा मजाक उड़ाया करता है। तो जबकि डडली के पास में दो रूम्स होते हैं, एक वन फॉर his bed, एक तो उसके सोने के लिए और दूसरा उसके ऑल his broken toys, मतलब कि उसके सारे के सारे टूटे हुए खिलौनों के लिए, जिस जो कि वेस्ट तरीके से पड़ा हुआ है। इवन then, इवन देन जो हैरी है उसको क्या करना पड़ता है, Harry use to live under the, uh, in, in a cupboard, उसको एक मतलब कि अलमारी, छोटी सी अलमारी के अंदर रहना पड़ता है, अंडर द स्टेयर्स, और जीने के नीचे रहना पड़ता है एक छोटे से कै-, कैबिन लाइक एरिया में, ठीक है। सो जो कि हैरी है, Harry can not deny that, और हैरी इस चीज़ से मना भी नहीं कर सकता कि जब से वो छोटा था उसके साथ में हमेशा स्ट्रेंज थिंग्स होती रहती थी। स्ट्रेंज थिंग्स का मतलब कि कभी ऐसा भी होता था कि जब उसकी एक, एक बार की एक घटना है जिसमें आंट जो पेटूनिया थी, पेटूनिया उसका नाम था उसकी आंटी का, ठीक है। तो आंट, उसकी जो आंट थी उसने क्या किया था, हैरी के पूरे के पूरे जितने भी बाल बाल थे, cut off all his hairs, उसके जो हैरी के जितने भी सारे बाल थे उसको क्या कर दिया था, काट दिया था। And it grew back to its original length. और साथ ही साथ में you can't imagine, you can't believe कि जो हैरी था उसके सारे के सारे बाल जो थे वो अपनी ओरिजिनल लेंथ में नेक्स्ट डे जब वो स्कूल जाने ही वाला था तभी वो सारे के सारे बाल अपनी ओरिजिनल लेंथ में क्या हो गए, ग्रू हो गए, मतलब कि उगाए, ठीक है। फिर आगे क्या है कि एक और इंसिडेंट को एक और इंसिडेंट को मैंने बताया हुआ है जो कि यहाँ पर पूरी मूवी में, पूरी नॉवल में मेंशन है कि एक बार तो जो हैरी था वो अपने हैरी के जो भी डडली डडली था अपने कज़िन के दोस्तों के द्वारा वो क्या किया जाता था, चेज्ड किया जाता, मतलब कि एक तो बदमाशी कर रहे थे उसके साथ में जो भी लड़के थे और उसका पीछा करके उसको परेशान करने की कोशिश कर रहे थे। तभी जो हैरी था सडनली अपने आप को कहाँ पर फाउंड करता है, किचन्स के रूप में। Suddenly found himself on the kitchen roof. वो अपने आप को क्या देखता है कि मैं किचन की रूफ के ऊपर सब एकदम से खड़ा हुआ, ठीक है। तो एक तरीके से आप यहाँ पर ये बोल सकते हो कि हैरी के ऊपर एक तरीके से लाइक कोई प्रोटेक्शन था सुपर नेचुरल पावर का, पावर का, कि जिससे कि हैरी जो है उसको किसी भी तरीके का कोई भी नुकसान ना पहुंचा सके, ठीक है। तो उसके ऊपर खुद से ही एक तरीके से नेचुरल तरीके से सुपर नेचुरल पावर का प्रोटेक्शन लगा हुआ था। तो वो हैरी की माँ का लव होगा या एक तरीके से उसको बोले तो कि जो हैरी की माँ है उसने अपने बच्चे के लिए प्रोटेक्शन छोड़ दिया कि उसको कोई भी परेशान ना करे। तो उसको मतलब जो हैरी था उसको मतलब एक तरीके से उसके ऊपर ऐसा कि कोई भी उसको कोई भी ईविल करेक्टर है या फिर कोई भी हो तो उसको परेशान ना कर पाए, क्योंकि उसको पता था कि जो उसका बच्चा है वो बहुत ही छोटा है और उसको ज़्यादा चीज़ों के बारे में समझ नहीं है, ठीक है। सो एनीवेज यहाँ पर जो हमको आगे के एक और भी इंसिडेंट में देखने को मिलता है कि एक बार तो क्या हुआ था कि हैरी के लिए मिस्टेरियस लेटर्स जो कि अनजान लेटर्स थे वो आना स्टार्ट हो गए थे, जिसमें से हैरी के लिए ही लेटर्स आए थे, हैरी के लिए ही लेटर्स आए थे, बट उसके जो अंकल वर्नॉन थे, अंकल, अंकल का नाम वर्नॉन होता है, तो जो उसके अंकल थे उन्होंने इस चीज़ को रिफ्यूज़ कर दिया, refuse to tell, refuse to let Harry read the letters. और हैरी को, हैरी के लिए ही लेटर आया था, बट उसके जो अंकल थे उस, उन्होंने हैरी को उस लेटर को पढ़ने से मना कर दिया। और over the next few days, और उसके बाद में फिर क्या हुआ था, कुछ दिनों तक तो लगातार बहुत सारे बहुत सारे लेटर्स हैरी के लिए आते ही रहे थे, बट जो उसके अंकल थे वर्नॉन थे उन्होंने keeps all the letters far from them, far from Harry, मतलब कि जितने भी लेटर्स थे उसको हैरी से क्या करके रखा हुआ था, दूर ही करके रखा हुआ था, ठीक है। हैरी को उसको अलाउ नहीं किया कि तुम उन लेटर्स को पढ़ो, ठीक है। सो उसमें क्या था अब वो तो पता ही नहीं। फिर आगे क्या है कि आगे और हमको ये पता चलता है कि अभी तक तो एक तरीके से बैकग्राउंड था जो कि मैंने हैरी के बारे में दिया। आगे हमको ये पता चलता है कि ये हैरी का इलेवेंथ बर्थडे था। अभी तक तो हैरी जो था वो दस साल का लड़का था, अब वो उसका इलेवेंथ बर्थडे था। अब जैसे ही रात के बारह बजते हैं वो हैरी जो था अपने आप को खुद को विश करता है एक तरीके साइलेंट वे में हैप्पी बर्थडे। तभी हैग्रिड एंटर्स होता है। हैग्रिड तो दोस्तों कौन होता है, ये एक नया करेक्टर है इस नॉवेल में। हैग्रिड के बारे में आप लोगों को थोड़ा सा बता, यहाँ पर आप देख रहे हो ये एक मोटा सा आदमी जिसके बड़े बड़े से बाल हैं और इसके साथ ही साथ में ये बहुत ही हंसमुख स्वभाव का आदमी है। ये कौन है, जो हॉगवर्ड स्कूल है, हॉगवर्ड स्कूल होता है वहाँ पर ये की कीपर का काम करता है। जितने भी चाबियाँ होती हैं उसको संभालना इसकी एक जिम्मेदारी होती है उस स्कूल के अंदर, ठीक है। तो ये जो आदमी है ये एक बहुत ही हंसमुख स्वभाव का आदमी होता है और हैरी को उसके स्कूल छोड़ने में उसकी क्या करता है, हेल्प करता है, मदद करता है। सो अभी क्या करता है यहाँ पर तो हैग्रिड की एंट्री होती है और एंट्री के साथ ही साथ में अपने आप को हैग्रिड इंट्रोड्यूस करता है हिमसेल्फ कि as the keeper of keys, कि वो जो हैग्रिड है वो क्या है कि कीपर ऑफ कीज है। वो वो हॉगवर्ड में क्या करता है, चाबियों को, चाबियों के काम को संभालता है। सारी जो भी चाबियाँ होती है इंपॉर्टेंट उसी के पास में होती है। एंड उसको ये भी एक्सप्लेन करता है, explain that Harry is a wizard. Harry कोई नॉर्मल लड़का नहीं है। उसको ये भी बताता है कि हैरी तुम एक नॉर्मल लड़के नहीं हो, तुम एक जादूगर के बच्चे हो और तुम भी जादूगर हो, विजर्ड हो। क्योंकि एक तरीके का वर्ड यूज हुआ है नॉवल के अंदर, मॉगल्स, ठीक है। मॉगल्स का मतलब होता है कि नॉर्मल दुनिया, ठीक है, और जो मैजिशियंस होते हैं वो अलग दुनिया की होते हैं, ठीक है। तो मैजिशियंस जो भी होते हैं वो ये नहीं चाहते कि सारे मॉगल्स जो हैं, सारे जितने भी कॉमन दुनिया से लोग आते हैं वो सब कोई जादू सीखे, क्योंकि अगर सब कोई जादू सीख जाएगा तो फिर आ, फिर होगा क्या, फिर जादू का कोई इंपॉर्टेंस नहीं रह जाएगा, है ना। तो इस वजह से जो भी ये हैग्रिड है वो ये बताता है कि तुम एक जादूगरों के बच्चे हो और तुमको, तुम भी एक जादूगर हो, ठीक है। So who has been admitted to Hogwarts, जो कि जिसको कि कहाँ पर एडमिट होना है हॉगवर्ड स्कूल में, जिसको एंट्री के लिए अब समय आ चुका है कि उसको हॉगवर्ड में एडमिशन दिया जाए, ठीक है। क्योंकि अब यही एक सही एज है उसको हॉगवर्ड में स्कूल एडमिशन देने की, और यही सही एज है कि जिससे कि उसको जादू सिखाया जाए और जो भी voldemort है उसके साथ ही साथ में उसके उस उसको मतलब कि अपने पेरेंट्स का वो बदला ले सके, ठीक है। सो यहाँ पर क्या है देखिए, in order to study magic, जिससे कि वो हॉगवर्ड स्कूल में क्या करेगा, पढ़ने के लिए जाएगा और स्टडी मैजिक की स्टडी करेगा, ठीक है। मोर एवर हरी को ये भी बताया जाता है कि ये भी तो पता चलता है कि जो भी हरी के पेरेंट्स थे उसका मर्डर कर दिया गया था बाय voldemort, मतलब कि जो एक voldemort था वही इविल करेक्टर था, उसके द्वारा हरी का क्या किया गया था, हरी के पेरेंट्स का मर्डर कर दिया गया था, ठीक है। ये भी चीज़ पता चलती है। फिर अब देखिए कि नेक्स्ट डे क्या होता है। नेक्स्ट डे तो जो हैग्रिड होता है वो हैरी को लंदन के शॉप में ले जाता है। किस लिए लेकर जाता है, जिससे कि वो स्कूल के लिए जो भी सा-, ज़रूरी सामान होता है, लाइक जैसे छोटे बच्चे को जब भी हम स्कूल के लिए भेजते हैं तो उसको जो भी ज़रूरी सामान होता है, लाइक बैग, ठीक है, कॉपी, पेंसिल, रबड़, तो ये जितने भी सामान होते हैं उसको लेकर के देते हैं ना। तो उसी तरीके से जो हैग्रिड है वो भी इसको लंदन के शॉप में लेकर के जाता है और बहुत सारे सामान को खरीदवाता है, उसके साथ में परचेज करवाता है कि। और वहाँ पर जैसे ही जाता है लंदन की शॉप में, जो हैरी होता है वो बहुत सारे स्ट्रेंज थिंग्स को देखता है। स्ट्रेंज थिंग्स का मतलब कि बहुत सारी ऐसी चीज़ों को जिसको उसने कभी भी इमेजिन नहीं किया होता है, लाइक जैसे कि कहीं पर एक उल्टा हुआ चमगादड़ टंगा हुआ है, ठीक है, और उल्लू को देखता है, बहुत सारी ऐसी स्ट्रेंज थिंग्स जो कि जादुई दुनिया से रिलेटेड होती है, उन सारी चीज़ों को देखता है, वो उसको एंजॉय भी करता है और अपने लिए साथ ही साथ में बहुत सारी सप्लाईज आइटम्स को भी खरीदता है जो कि स्कूल के लिए in order to study magic, ठीक है। वो जो भी स्टडी मतलब जो भी मैजिक होता है उसको सीखने के लिए बहुत सारी अपनी सप्लाईज को भी खरीदता है या आइटम्स को भी खरीदता है। लाइक कि कोई बॉल है, ठीक है, उसको जादुई की छड़ी की ज़रूरत होती है, हर कोई मैजिक मैजिशियन जो भी होता है उसके पास में जादुई छड़ी भी होती है। तो एट लास्ट में जब वो जादू की छड़ी खरीदने जाता है, मैजिक बैंड को खरीदने जाता है, मैजिक स्टिक को खरीदने जाता है, तो उसको ये पता चलता है कि जो भी इसकी मैजिक स्टिक है वो voldemort जो कि इविल करेक्टर है उसकी मैजिक स्टिक से क्या करती है, मैच करती है। तो वो जो शॉपकीपर होता है जो कि जो भी मतलब वो रखता रखता है ना, जो कि जादुई की छड़ी का शॉपकीपर होता है, वो हैरी को ये बताता है कि तुम बहुत लकी हो क्योंकि ये दो ही छड़ी थी यहाँ पर मेरे पास में जादू की, जो कि एक बुरे जादूगर voldemort के पास में है, जो कि जिसने कि तुम्हारे माता पिता को मार दिया है, और एक जादू जो है, एक जादू की छड़ी जो है वो तुमको दी गई है इस वजह से कि जिससे कि तुम अपनी सारी पावर्स का एक पॉजिटिव वे में इस्तेमाल कर पाओ। क्योंकि ये जो जादू की छड़ी है ये केवल ऐसा नहीं कि केवल मैंने तुमको दी है, ये जादू की छड़ी खुद ही चूज़ करती है अपने पर्सन को कि किस तरीके से वो अपने मास्टर को चाहती है, ठीक है। तो जो जादू की छड़ी है उसके पास में ये पावर होती है कि वो खुद से चूज़ करेगी कौन कौन उसका मास्टर बनेगा, ठीक है। तो ये जो जादू की छड़ी है तुमको जच गई है, एक तरीके से तुमको शूट करी है, तो इस वजह से तुम इसका जो भी पूरा का पूरा जो भी पावर है उसको एक पॉजिटिव वे में इस्तेमाल करो। क्योंकि ये जो जादू की छड़ी है सेम ऐसी जादू की छड़ी एक तुम्हारे बुरे जादूगर इविल कैरेक्टर वाले जा, एक जादूगर voldemort को भी जची थी, बट उसने क्या किया था, अपने सारे के सारे पावर्स को निगेटिव वे में इस्तेमाल किया था, ठीक है। सो अभी आगे क्या है कि अब एक महीने के बाद में जो हैरी होता है वो अपने अंकल के हाउस को क्या कर देता है, लीव कर देता है, छोड़ करके हाउस चल, हाउस उसका चला जाता है in catch of in catch the Hogwarts Express. अपने मतलब कि अंकल को छोड़ करके कहाँ हॉगवर्ट्स एक्सप्रेस को पकड़ना है, जो कि ट्रेन है, ट्रेन का नाम है, उसको पकड़ने के लिए चला जाता है। लेकिन बहुत ही कंफ्यूज होता है क्योंकि जो उसके पास में टिकट है, टिकट में उसका जो भी नंबर लिखा होता है वो लिखा होता है नाइन एंड थ्री क्वार्ट्रेन्स, जो कि हैग्रिड ने उसको टिकट दिया होता है वो उसमें नंबर लिखा होता है nine and three quaternions. Nine and three quarter quaternions का मतलब होता है दोस्तों पौने नौ, कुछ इस तरीके से होता है, पौने नौ लिखा होता है, ठीक है। तो ऐसा तो कोई ऐसा तो कोई प्लेटफॉर्म है ही नहीं, लेकिन वो बाद में सर्च करता है तो उसको पता चलता है कि अच्छा कि फ़िलहाल कुछ भी हो, वो किसी तरीके से वो उसको पता चल जाता है कि एक तरीके की जो दीवार है उसको क्रॉस करके उसकी तरफ आगे बढ़ करके उसी दीवार के अंदर ही इस तरीके का प्लेटफॉर्म है। तो वो ऐसे जाता है और उस प्लेटफॉर्म के अंदर चला जाता है। और फिर प्लेटफॉर्म के अंदर जाने के बाद में वो जब ट्रेन ट्रेन के अंदर बैठता है, जब वो अपनी सीट के ऊपर बैठा बैठता है, तभी अपने तीन दोस्तों से मिलता है जो कि फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट्स हैं, और वो अपने खुद ही इनसिक्योरिटीज़ के बारे में कि किस तरीके से वो हॉगवर्ट में एंट्री करेंगे। वो तीनों यही बात करते हैं कि हम लोग किस तरीके से एंट्री करेंगे हॉगवर्ट में, क्या क्या होता है, हमको क्या जादू सीखने को मिलेगा, ये सारी चीज़ों के बारे में तीनों लोग जो होते हैं डिस्कस करते हैं। इनका भी मैं आप लोगों को फ़ोटो दिखा देता हूँ। यहाँ पर देखिए जो तीन फोटो आप देख रहे हो, ये तो हैरी है और ये कौन है, रॉन है और ये hermione है, ठीक है। तो ये जो दोनों होते हैं ये हैरी के एक अच्छे दोस्त बन जाते हैं ट्रेन के टाइम से ही। जो हैरी जो हैरी होता है ये तो एक तरीके से ऐसे ही जादूगर पहले से ही होता है और इसके बारे में काफ़ी सारी बुक्स में भी मेंशन होता है। तो hermione जो होती है वो एक तरीके से एक बहुत ही अच्छी लड़की होती है और चीज़ों को बहुत ही जल्दी वो याद कर लेती है, इस तरीके की लड़की होती है। और जो रॉन होता है वो वो थोड़ा सा ऐसा लड़का होता है कि जिसके दो भाई उसके पहले से ही हॉगवर्ट में पढ़े होते हैं, ठीक है। तो ये सारी एक, एक तरीके से इनके बारे में था। अभी देखिए ये तीनों लोग मिल करके बहुत ही बारे में, बहुत ही चीज़ों के बारे में बात करते हैं, लाइक जादू कैसा होता है और बहुत सारी चीज़ों के बारे में डिस्कस करते हैं। और साथ ही साथ में ये लोग जो तीनों होते हैं एक अच्छे से फ्रेंड भी बन जाते हैं, ठीक है। तीनों के बीच में एक अच्छी केमिस्ट्री देखने को मिलती है। और when the train arrives at Hogwarts, जब भी जैसे ही ट्रेन जो होती है वो अपने हॉगवर्ट में पहुँचती है, जैसे ही वो स्कूल में पहुँचती है, ट्रेन पहुँचती है, वैसे ही जो भी स्टूडेंट्स होते हैं पहले तो वो लोग खाते पीते हैं और खाने पीने के बाद में उन सभी लोगों को एक हॉल में इकट्ठा किया जाता है, ठीक है। वो लोग सभी लोग एक हॉल में एंटर्ड होते हैं और उस हॉल में इस वजह से एंटर्ड होते हैं क्योंकि उनको जो भी जैसे स्कूल के अंदर चार हाउसेज होते हैं, जैसे हम लोग भी जब स्कूल में पढ़ते थे तो क्या होता था, है ना, ऐसा होता था कि चार हाउसेज बटे होते थे, लाइक कि अलग अलग हाउस होते थे, अब उसके नाम अलग अलग होते थे कि आपके स्कूल में अलग होगा, हमारे स्कूल में अलग होता है। तो उस हाउसेज में लड़कों को रखा जाता था और उसकी के अकॉर्डिंग जो भी है उसकी ड्रेस भी होती थी, लाइक कोई लाल कलर की किसी को टी शर्ट मिल रही, किसी को ब्लू कलर की मिल रही है। तो इस तरीके से जो भी हाउसेज होते हैं उसी तरीके से हॉगवर्ट के अंदर भी हाउसेज थे जिनका चार का नाम है, एक का नाम था ग्रिफिंडर, ये आपको ज़रूर से ध्यान रखना है, Gryffindor house, Slytherin house, Hufflepuff house और रेवनक्लॉ हाउस, ठीक है। तो इन सभी की स्पेलिंग और नाम ध्यान रखिएगा कि क्या है। तो जो ग्रिफिंडर हाउस है, ग्रिफिंडर हाउस का रिकॉर्ड एक अच्छा है, उसमें जो भी जितने भी अच्छे बच्चे होते हैं वही जाते हैं, जो सब काफ़ी समझदार होते हैं। रेवनक्लॉ के अंदर भी काफ़ी समझदार ही बच्चे जाते हैं, बट जो स्लेदरिन हाउस है उसके अंदर से जितने भी बुरे जादूगर हैं वो निकले हुए हैं। और हफलपफ के अंदर भी बहुत ही जो कि ऐसे रिच फैमिली से आए हुए हैं, बैकग्राउंड से जो भी बच्चे आए हुए हैं हफलपफ के अंदर रखे जाते हैं। तो अभी क्या करना है उनको सभी को क्या करा जाना है, उन सभी जो भी बच्चे हैं उन सभी लोगों को क्या करना है कि पूरे हॉल के अंदर इकट्ठा करके इस चीज़ के लिए डिसाइड किया जाना है कि उनको कौन से हाउस में रखा जाएगा। अब ये कौन डिसाइड करेगा कि कौन बच्चा कौन से हाउस में जाएगा। तो इसके लिए यहाँ पर आप देख रहे हो, ये आप यहाँ पर देख रहे हो, ये एक सॉर्टिंग कैप है। सॉर्टिंग कैप का मतलब कि ऐसी कैप है जिस भी लड़के के ऊपर, सर के ऊपर रखी रख, रखी जाएगी, जिसको भी पहनाया जाएगा, ये अपने आप से खुद ही बता देगी कि कौन से हाउस में कौन लड़का जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले ये हरमाइनी की बारी आती है, वो उसको ग्रिफिंडर हाउस में भेजता है। ये जो जो कैप है उसको ग्रिफिंडर हाउस के लिए सिलेक्ट करती है। फिर जॉन की बारी आती है, उसको भी वो ग्रिफिंडर हाउस के लिए सिलेक्ट करती है। इवन फिर जब भी हैरी की भी बारी आती है तो ये थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाती है, क्योंकि इसके अंदर चारों हाउसेस के थोड़े थोड़े से गुण होते हैं। इस वजह से ये जो कैप होती है उसको अपने दोस्तों के साथ ही शिफ्ट कर देती है ग्रिफिंडर हाउस में। तो जॉन, हैरी और एंड हरमाइनी जो तीनों बच्चे होते हैं, जो कि तीनों फ्रेंड्स बन चुके होते हैं ट्रेन टाइम से ही, वो तीनों को ग्रिफिंडर हाउस ही मिलता है। सो, अभी देखिए क्या है, हैट है, ये जो सॉर्टिंग हैट है ना, सो दो यहाँ पर ये क्या करती है, इन तीनों बच्चों को क्या करती है, प्लेस करती है, हैरी को, जॉन को और हरमाइनी को ग्रिफिंडर हाउस के अंदर। अब जो ग्रिफिंडर हाउस है उसकी उसकी जो प्रोफेसर है, मतलब कि जैसे बोलते हैं तो जैसे हाउस का टीचर होता है ना, तो वैसे ही प्रोफेसर है उसके, प्रोफेसर मैकगोनिकल। ये एक तरीके की ऐसी लेडी हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा स्ट्रिक्ट हैं और सभी बच्चों का अच्छे से ध्यान भी रखती हैं। अब ये अपने बच्चों को एक दिन क्या कर रही थी, फ्लाइंग का लेसन दे रही थी, फ्लाइंग फ्लाइंग लेसन दे रही थी। फ्लाइंग लेसन का मतलब कि बच्चों को ये सिखा रही थी कि किस तरीके से झाड़ू के ऊपर बैठ करके उड़ा जाए। तभी क्या होता है, एक बच्चा जो होता है उसका सडनली एक्सीडेंट हो जाता है उसी जादू को सीखने में, क्योंकि वो झाड़ू को एकदम से लेकर के गलत तरीके से उस मैजिक को इस्तेमाल करता है और वो काफ़ी ऊंचा उड़ता है और वहाँ से गिर पड़ता है। तो उसकी जो होते हैं हाथ पैर कुछ टूट से जाते हैं, तो वो उसको तुरंत उसके ट्रीटमेंट के लिए लेकर के जाती है। तो प्रोफेसर मैकगोनिकल जो होती है, तभी उसी उसी फर्स्ट लेसन के दौरान ही जो हैरी होता है उसके स्किल स्किल को ऑब्जर्व करती हैं, जो कि जिस तरीके से जो हैरी होता है वो जिस तरीके से फ्लाई कर रहा होता है उस चीज़ को ऑब्जर्व कर लेती हैं। ये देखती हैं कि ये तो बहुत ही अच्छी फ्लाइंग कर रहा है, पहले दिन से इसको जो लेसन है वो बहुत ही अच्छे से समझ में आ गया है। तो ये क्या करती है कि उसको पनिश नहीं, पनिशमेंट नहीं देती है। वो ये बोलती है प्रोफेसर मैकगोनिकल उसको पनिशमेंट नहीं देती, वो तो ये बोल करके जाती है कि कोई बच्चा इस तरीके से नहीं उड़ेगा झाड़ू में, झाड़ू को लेकर के, ऐसा उसको सब भी अपनी टीम को बोल बोल करके जाती है कि मैं इसको ट्रीटमेंट के लिए लेकर के जा रही हूँ, कोई भी बच्चा मेरे आने तक की झाड़ू के ऊपर बैठ करके उड़ेगा नहीं। बट जो हैरी होता है वो किसी वजह से झाड़ू के बैठ कर ऊपर बैठ करके उड़ने लगता है और इसको प्रोफेसर मैकगोनिकल अलग से एक खिड़की से ऑब्जर्व कर रही होती है कि किस तरीके से पहले दिन से ही जो बच्चा है बिना सिखाए इतना अच्छा सीख गया। तो अब ये इसको इसको तो पनिशमेंट देना चाहिए क्योंकि प्रोफेसर थी तो इसको तो पनिशमेंट देना चाहिए कि ये इसने हैरी ने क्या किया है, मेरे रूल्स को ब्रेक किया है। बट ये इसको पनिशमेंट नहीं देती है, वो उसको क्या करती है ब्रेकिंग इस उसको क्या कर देती है सेट कर देती है, किस लिए कि तुम इस बार ग्रिफिंडर टीम की तरफ से तुम खेलोगे, ठीक है, तो उसको सिलेक्ट कर देती है।
फिर आगे क्या होता है, आगे के इस इंसिडेंट में क्या होता है कि इस तरीके से जो भी होता है काफ़ी दिन बीत जाते हैं, बहुत सारे दिन बीता करते हैं। अब जो हैरी है क्रिसमस के डेज़ आ जाते हैं, लाइक जुलाई में हमारा एडमिशन होता है, उसके बाद में क्रिसमस के डेज़ आता है, उसमें क्या होता है एक तरीके से विंटर वेकेशन होते हैं। तो विंटर वेकेशन में सभी बच्चे जो होते हैं वो अपने अपने घर की तरफ जाते हैं क्रिसमस के, क्रिसमस की हॉलीडेज़ के ऊपर। तो विंटर वेकेशन में सभी बच्चे अपने घर जाते हैं, बट जो हैरी होता है, हैरी स्टेज एट हॉगवर्ट, जो हैरी होता है वो हॉगवर्ट में रुका रहता है अपने दोस्त रॉन के साथ में। यहाँ तक कि जो hermione होती है वो भी चली जाती है अपने घर में। अब वो यहाँ पर रुका तो रहता है, लेकिन वो क्या क्या करता है एक तरीके से क्रिसमस हॉलीडेज़ के ऊपर क्या किया के ऊपर वो रुक तो जाता है, लेकिन वो निकोलस फेमल, निकोलस फेमल एक दोस्तों कौन है, एक प्रोफेसर ही है इस पूरे स्कूल के, इस पूरे हॉगवर्ट स्कूल के एक तरीके से प्रोफेसर हैं, उसके ऊपर रिसर्च करता है। जो हैरी है वो निकोलस फेमल के ऊपर रिसर्च करता है, क्योंकि कहीं ना कहीं इसको हैरी को लगता है कि जो निकोलस फेमल है वो voldemort को जानते हैं, और निकोलस फेमल जो हैं वो सॉर्सरर स्टोन, जो कि Philosopher Stone है ना, उसको कहीं ना कहीं मे बी उसको चुराना चाहते हो, या फिर इस तरीके से उसको कहीं ना कहीं ऐसा कुछ शक होता है कि निकोलस फेमल जो है उनकी जो पर्सनालिटी है वो थोड़ी सी डिफरेंट है, तो उसके बारे में मुझे सर्च करना चाहिए, रिसर्च करना चाहिए। तो जब वो अपनी रिसर्च को करता है निकोलस फेमल को लेकर के, तो बहुत सी चीज़ें उसको पता चलती हैं पूरे स्कूल के बारे में, अपने माता पिता के बारे में कि किस तरीके से उसके जो भी पेरेंट्स थे उसको, उसको उसकी डेथ कर दी गई थी। तो जो निकोलस फेमल है ना, एक तरीके से नया करेक्टर है, उसको ध्यान ज़रूर रखिएगा। और फिर आगे क्या होता है कि इसी रिसर्च के दौरान में वो क्या करता है कि छुट्टियों में ही वो क्या करता है कि during the, during his research Harry comes across a large mirror. अब जो हैरी है वो क्या करता है, एक बहुत ही बड़े शीशे के सामने आ जाता है। शीशे के सामने आकर के वो ये देखता है कि when he looks in the mirror, जैसे ही वो शीशे के अंदर देखता है तो वो क्या देखता है कि he sees his dead parents, वो अपने मरे हुए पेरेंट्स को देखता है, जो कि उसकी तरफ क्या कर रहे होते हैं, स्टेयरिंग बैक एट हिम, जो कि उसकी तरफ क्या कर रहे होते हैं, घूर रहे होते हैं देख करके। अब उस रात को वो भाग जाता है क्योंकि वो थोड़ा सा डर जाता है कि ऐसा तो कैसे पॉसिबल है। लेकिन फिर से नेक्स्ट नाइट को वो रॉन के साथ में फिर से उस मिरर में अपने माता पिता को जैसे ही देखने के लिए जाता है, वैसे ही वो सरप्राइज हो जाता है कि जो प्रोफेसर डम्बलडोर होते हैं, जो प्रोफेसर डम्बलडोर का, जिनका मैंने आप लोगों को एक फ़ोटो दिखाया था कुछ टाइम पहले, जिनकी बहुत बड़ी बड़ी सी दाढ़ी मूछ होती है और जो भी पूरे हॉगवर्ट के हेड मास्टर होते हैं, वो प्रोफेसर डम्बलडोर हैरी को क्या करते हैं, एक तरीके से वार्निंग देते हैं कि, कि जो मिरर है उसको तो नए लोकेशन पर शिफ्ट कर दिया जाएगा और तुमको जो है you should not try to find it again. मतलब कि हैरी को इस तरीके से चेतावनी दे देते हैं कि तुमको जो है मिरर को फाइंड करने की, उसको देखने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन मैं तुमको ये भी बता देता हूँ कि जो भी तुमने देखा मिरर के अंदर वो ऐसा नहीं था कि जो डीपेस्ट डिज़ायर होता है, यहाँ पर लिखा है कि डीपेस्ट डिज़ायर जो भी होता है पर्सन का, जो भी आदमी के अंदर जो उसकी दिल की इच्छा होती है उसी चीज़ को जो मिरर है वही रिफ्लेक्ट करता है, वही शो करता है, ठीक है। और जो होता है वो जो मिरर है वो हालाँकि ट्रुथ को नहीं बताता है, लेकिन जो डीपेस्ट डिज़ायर है आप पर्सन के अंदर का उसी चीज़ को वो रिफ्लेक्ट करेगा, ठीक है। तो फिलहाल जो डम्बलडोर है उसको ये इस इस चीज़ से चेतावनी दे देते हैं कि ये जो मिरर है उसको नए कमरे में अब शिफ्ट कर दिया जाएगा और तुमको इसको दोबारा से ट्राई नहीं करना है कि इसको किस तरीके से, मतलब कि इसको ढूँढने की ज़रूरत नहीं है तुमको, ठीक है। तो ये चीज़ इसको एक तरीके से उसको अलर्ट कर देते हैं, एक तरीके से उसको चेतावनी दे देते हैं, कॉशन टाइप का देते हैं। फिर अब देखिए जैसे ही हॉलीडेज़ एंड हो जाते हैं, जैसे ही सर्दियों के दिन जो होते हैं वो विंटर वेकेशन जो होते हैं वो ख़त्म होते हैं, तो अब तीनों दो दोस्त होते हैं हैरी, रॉन, hermione, जो भी तीनों दोस्त होते हैं वो क्या करते हैं, अब फिर से आइडेंटिटी को, जो भी उसकी निकोलस फ्लेमेल की जो भी आइडेंटिटी होती है ना, उसको ये लोग जो रिसर्च कर रहे होते हैं वो फाइनली उस चीज़ को डिस्कवर कर लेते हैं। और ये इन लोगों को पता चलता है कि जो निकोलस फ्लेमेल है वही एक्चुअल में उसी चीज़ को, वही वही एक ऐसे आदमी है जो कि Philosopher Stone को, जो कि सॉर्सरर स्टोन को जानते हैं कि कि किसने इसको बनाया हुआ है, ठीक है। विच फेमल उसको जानते हैं कि he is the only person who known the maker of sorcerer stone. वही एक ऐसा व्यक्ति है जो कि इस चीज़ को जानता है कि किसने इस सॉर्सरर स्टोन को बनाया है, जो कि क्या चीज़ को प्रोड्यूस करता है, the nectar of life, जो कि लाइफ को बढ़ा सकता है। तो अब हर कोई इस चीज़ को पाना चाहता होगा, बट ये जो Philosopher Stone है उसको एक तरीके से वेल प्रोटेक्टेड करके रखा गया है। वेल प्रोटेक्टेड मतलब कि एक तीन सरों वाला कुत्ता भी इसके लिए लगा करके रखा जाता है, जिसको अभी हम लोग यहाँ पर देखते हैं कि जो तीन सर वाला कुत्ता है वो उसको गार्ड कर रहा है। वो लोग ऐसा भी सोचते हैं कि क्योंकि जो तीन सर वाला कुत्ता है वो एक बहुत से बड़े से कमरे को भी गार्ड कर रहा होता है। जब आप पूरी नॉवल पढ़ोगे <clears throat> तब आपको समझ में आएगा, ठीक है। सो अभी क्या है, फिर आगे देखिए कि हैरी जो है इस चीज़ को डिसाइड कर लेता है कि किस कुछ भी हो जाए उसको ये चीज़ पता चल जाती है कि जो voldemort है वो उस Philosopher Stone को लेना चाहता है और उस Philosopher Stone को ले करके वो काफ़ी बड़ा सा एक जादूगर बनना चाहता है, वो अमर हो जाना चाहता है और पूरी की पूरी जो भी वर्ल्ड है उसमें ईविल मतलब कि बुराई को ही फैलाना चाहता है। तो जो हैरी है वो इसका यही चीज़ का डिसाइड, वो इस चीज़ को डिसाइड करता है कि कुछ भी हो जाए मैं जो Sorcerer Stone है उसको चुरा लूँगा, क्योंकि उससे voldemort के voldemort के चुराने से पहले ही मैं Philosopher Stone को चुरा लूँगा, क्योंकि जो voldemort है वो इस Sorcerer Stone को चुराना चाहता है, ठीक है। तो वो क्या करता है, जो अब बहुत सारी रिस्की जर्नी होती है जो कि स्कूल के अंदर अलाउ भी नहीं होता है कि ऐसा तुमको करना है, किसी भी स्टूडेंट को, फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट को ऐसा करना है, लेकिन वो सारे रूल्स और रेगुलेशंस को क्या करता है, ब्रेक कर देता है और बहुत सारी कठिनाइयों के बाद में वो फाइनली जो है वो Philosopher Stone के पास में पहुँच जाता है। यहाँ पर सारी चीज़ें मैंने मेंशन नहीं करी हुई हैं क्योंकि मुझे जो समरी है उसको सॉर्ट करना है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है कि जो हैरी है वो वो Philosopher Stone के पास में पहुँच तो जाता है, लेकिन वो इस चीज़ को देख करके काफ़ी ज़्यादा सरप्राइज हो जाता है कि ना ही voldemort होता है, ना ही एक प्रोफेसर स्नेप होते हैं जो कि एक और भी दूसरे चीज़ों को पढ़ाते हैं। तो ये ना दोनों ही लोग नहीं होते हैं जो कि सॉर्सरर स्टोन को सॉर्सरर स्टोन के पीछे पड़े होते हैं। लेकिन वहाँ पर एक जो कॉमन से प्रोफेसर होते हैं, प्रोफेसर, प्रोफेसर क्विल, तो प्रोफेसर क्विल जो होते हैं जो कि हमेशा सर के ऊपर पगड़ी बांध करके रखते हुए हैं। हैरी देखता है कि जो प्रोफेसर क्विल हैं वो हमेशा अपने सर के ऊपर पगड़ी बांध करके रखते हैं और वही इस चीज़ को, इस चीज़ को खोजने के लिए, Philosopher Stone को ढूंढने के लिए वो आए होते हैं, जिनके ऊपर कोई शक भी नहीं कर सकता कि ये भी Philosopher Stone के ऊपर पीछे पड़े हुए हैं, क्योंकि एक बहुत ही सीधे साधे से एक टीचर होते हैं जो कि एक तरीके से काम करते हैं किस चीज़ का कि defence against the who teaches, ये प्रोफेसर जो क्विल होते हैं ये टीच करते हैं defence against the dark arts, कि किस तरीके से जो भी बुरी, बुरा, बुरी चीज़ें होती हैं, बुरी शक्तियाँ होती हैं, उनसे किस तरीके से अपना खुद का प्रोटेक्शन किया जाए, किस तरीके से लड़ा जाए, इस चीज़ को सिखाते हैं प्रोफेसर क्विल। ठीक है, तो जैसे ही ये बताते हैं कि ये जब हैरी जब देखता है कि प्रोफेसर क्विल है वहाँ पर और वो इस Philosopher Stone को पाना चाहते हैं, Philosopher Stone के पीछे पड़े हुए हैं, तो वो एक इस चीज़ को देखकर काफ़ी ज़्यादा सरप्राइज हो जाता है। और हरी, हैरी जो है, हैरी एक और भी नई चीज़ के बारे में जानता है कि हैरी ये जानता है कि यहाँ पर आप दो मुंह वाला आदमी देख रहे हो ना, ये जो दो मुंह वाला आदमी, ये और कोई नहीं है, ये प्रोफेसर क्विल ही हैं। ये इसी वजह से अपने सर के पीछे पगड़ी बांध करके रखते हैं क्योंकि इनके पीछे जो है एक voldemort का सर लगा होता है। ठीक है, तो voldemort कहीं किसी की आइडेंटिटी में नहीं होता, वो सभी के सामने होता है, बट जो प्रोफेसर क्विल होते हैं वो एक तरीके से सर्वेंट होते हैं किसके, voldemort, जो कि बहुत बड़ा ईविल है, जिसने कि हत्या करी होती है हैरी के पेरेंट्स की। ठीक है, तो वो अपने पीछे ही voldemort का सर लगा करके घूम रहे होते हैं। और जो ये प्रोफेसर क्विल है वो इस चीज़ को रिवील भी करते हैं, अपनी आइडेंटिटी को पूरी तरीके से रिवील करते हैं कि वो हमेशा से ही voldemort के एक तरीके से सर्वेंट रहे हैं और वो अपने आका, मतलब कि जो ये इनके जो भी मतलब voldemort है उसके लिए ये Philosopher Stone को चुराना चाहते हैं और वो उसको, इसको एक तरीके से अपने टीचर को, गुरु को, मतलब जो voldemort है उसको वो देना चाहते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर आपको बहुत एक नई चीज़ जानने को मिली कि किसके बारे में, प्रोफेसर क्विल के बारे में, तो इसको ज़रूर से ध्यान रखिएगा ये कैरेक्टर को। ठीक है, तो ये ऐसे टीचर ही होते हैं जो कि बहुत ही सीधे होते हैं और ये सिखाते भी हैं defence against the dark arts. और ये इसके साथ ही साथ में हमको ये भी पता चल जाता है कि जो प्रोफेसर क्विल हैं उनके दो सर हैं। दो सर किसके किसके, एक तो इनके पीछे voldemort का सर लगा हुआ है, इसी वजह से वो हमेशा अपनी एक तरीके की पगड़ी बांध करके रखते हुए। ठीक है, when quills, अब जब इनको प्रोफेसर क्विल को पता चल जाता है कि हैरी को अब उसकी आइडेंटिटी के बारे में पता चल चुका है, तो जो प्रोफेसर क्विल होते हैं वो हैरी को मार डालना चाहते हैं, क्योंकि वो नहीं चाहते कि सभी की, सभी के सामने उसकी आइडेंटिटी रिवील हो। बट जैसे ही वो हैरी की स्किन को टच करते हैं, उसकी जो भी स्किन होती है वो एकदम से ब्लिस्ट ब्लिस्ट हो जाती है, मतलब कि एक तरीके से जल जाती है, पूरी ख़त्म हो जाती है। और वो जो प्रोफेसर क्विल होते हैं वो उसी समय वहाँ से मर जाते हैं, और जो voldemort का जो पीछे सर लगा होता है उसकी आत्मा वो कहीं से निकल करके पता नहीं कहाँ चली जाती है। तो अभी इसको नहीं डिस्कस करना है। फिर आगे जो हैरी भी है वो भी क्या हो जाता है, वो एकदम से अपने सेंस को क्या कर देता है, लॉस्ट कर देता है और बेहोश होकर के वो वहीं पर गिर जाता है। तो ये सब कुछ होता है, ठीक है, उसके अंदर। फिर आगे क्या है कि जब हैरी की जब आँख खुलती है next day, when, when Harry wake up, जब वो उठता है तो वो देखता है कि वो अपने आप को खुद को एक हॉस्पिटल के अंदर पाता है, जहाँ पर उसके सामने डम्बलडोर खड़े होते हैं। डम्बलडोर जो होते हैं वही सफ़ेद दाढ़ी वाले आदमी जो कि, अ, हॉगवर्ट के क्या हैं, हेड मास्टर हैं, वो खड़े होते हैं और वो एक्सप्लेन करते हैं हैरी को इस चीज़ के बारे में बताते हैं कि प्रोफेसर क्विल जो है वो एक तरीके से बुरे आदमी थे और वो तुमको इस वजह से नहीं छू पाए, he was unable to touch Harry's skin because of her mother's love, क्योंकि वो उसका वो जो भी उसकी मदर थी उसने उस हैरी के लिए एक तरीके से प्रोटेक्शन बना करके रखा हुआ था, इसी वजह से जो प्रोफेसर क्विल है उसको उसकी स्किन को नहीं टच कर पाया और उन्हीं का ही उन्हीं का ही उन्हीं को उन्हीं की डेथ हो गई, ठीक है। तो इस ये सारे सब कुछ बताते हैं। तो, तो जैसे कि यहाँ पर अब आगे क्या है कि जो जब साल का एंड होता है, साल का एंड जैसे कि जो भी होता है हमारा अप्रैल में होता है ना, मार्च में होता है एंड जो भी होता है साल का एंड जो होता है जब फाइनल एग्ज़ाम सारे ख़त्म हो जाते हैं, उसी तरीके से जो फाइनल ईयर्स के जो भी एग्ज़ाम्स वगैरह होते हैं वो जब ख़त्म हो जाते हैं तो at the end of the year जो भी मेंबर्स होते हैं ग्रिफिंडर हाउस के, ग्रिफिंडर हाउस में जो भी मेंबर्स होते हैं जिसमें कि हैरी, रॉन और hermione होते हैं, वो सभी लोग विक्ट्री कर एक तरीके से सेलिब्रेट कर रहे होते हैं किस चीज़ का कि जो उनका हाउस है वो हाउस कप को जीत चुका है, ठीक है, victory of the house cup की उन लोगों ने हाउस कप को जीत लिया है because of कि जो हैरी है उसने अपने बहादुरी से, अपनी ब्रेवरी से किस तरीके से हाउस कप को जीता है। जो hermione है उसने भी कंट्रीब्यूशन दिया और साथ ही साथ में रॉन भी काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहा पूरे इन Philosopher Stone को उसको निकालने के लिए। तो हैरी जो होता है इस चीज़ को कंसीडर करता है कि उसके, उसके जीवन की सबसे ज़्यादा बेस्ट नाइट है और फिर वो अपनी छुट्टियों में समर, समर वेकेशन में अपनी डडलीज के हाउस में, मतलब कि अपने अंकल आंटी के घर में वो फिर से स्पेंड करने चला जाता है समर्स को, ठीक है। तो ये पूरी जो है, जो पूरी समरी थी एक तरीके से दोस्तों पूरे नॉवेल की, ये मैंने आप लोगों के सामने रखी। ये पूरी अपनी फर्स्ट बुक थी, ये केवल एक फर्स्ट बुक थी जो कि अपने सिलेबस में है। जब दूसरी जो बुक होगी उसमें सेकेंड ईयर की, सेकेंड ईयर की बात बताई जाएगी, उसमें जो सेकेंड ईयर में जो इस तरीके से हैरी ने जो कुछ भी किया है इस सब के बारे में बताया गया है। तो अभी फ़िलहाल दोस्तों आज की वीडियो में फ़िलहाल इतना ही, ये सब कुछ था। This was all about Harry Potter and the Philosopher Stone. I hope दोस्तों जो भी मैंने चीज़ें आप लोगों को बताई हैं, जिस भी तरीके से मैंने मेहनत करके इस सारी चीज़ों को लिखा है, कलेक्ट किया है, वो केवल मैं ही समझ सकता हूँ। तो इसके बारे में ज़्यादा डिस्कस नहीं करेंगे फ़िलहाल। अगर आप लोगों को पसंद आ रहा है तो प्लीज़ एक लाइक तो कर ही दीजिएगा, जिससे कि समझ में तो आ जाए कि हाँ कि जो हम कर रहे हैं वो सामने वाले को सही लग रहा है, ठीक है। और अगर कोई भी क्वेश्चन हो, कोई भी क्वेरी हो, I hope कि आप लोगों को सबको समझ में आया होगा जिसमें मैं, मैंने समझाया है, बताया है। बहुत सारे इंसिडेंट्स ऐसे भी हैं जिसको मैंने स्किप करा है इसमें, ठीक है, लेकिन फिर भी मैंने सारी चीज़ों को कवर करने की कोशिश की है ज़्यादा से ज़्यादा, जिससे कि समझ में आ सके, जो भी एग्जामिनर है आपका वो सही से समझ सके, ठीक है, इन चीज़ों की कि हाँ सामने वाले को सारी चीज़ें पूरी नॉवल उसने अच्छे से पढ़ी हुई है। तो अभी दोस्तों आपको क्या करना है, जो पूरी लैंग्वेज अगर आपको सिंपल लग रही है तो आप इसको ही नोट कर सकते हो वीडियो वगैरह पॉज करके। और पसंद आता है तो लाइक करो, ठीक है, कोई भी, कोई भी क्वेरी हो तो उसको कमेंट करके पूछ सकते हो। तो आज की वीडियो में फिलहाल इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, thank you and bye.